Hello everyone, welcome to Bright IQ. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग jssc cgl में पढ़ रहे हैं computer. हम लोग लाइन बाय लाइन सारे चैप्टर को अच्छे से स्टडी कर रहे हैं। अभी तक हम लोग टोटल सिक्स चैप्टर को स्टडी कर चुके हैं। ये आपका सेवन चैप्टर है जो कि सारा lucent book से कवर किया जा रहा है। इसमें हम लोग बेसिकली सारे क्वेश्चन को स्टडी कर रहे हैं। ये सारा क्वेश्चन आपका सिर्फ JSSC के ही नहीं बल्कि आप जितने भी exam की तैयारी करो उन सारे exam के पॉइंट ऑफ व्यू से सारा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं डेटा प्रतिनिधित्व और संख्या प्रणाली से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। तो चलिए बिना लेट के हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके पास कि computer डाटा स्टोर और गणनाएं करने के लिए डैश number system का प्रयोग करता है। कौन से number system का प्रयोग करता है? दशमलव का, बाइनरी का, हेक्साडेसिमल का या फिर ऑक्टल का। तो जी हाँ, computer डाटा स्टोर और गणना करने के लिए banary number system का प्रयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट कौन सा होता है? ऑप्शन में दिया हुआ है जीबी होता है, केबी होता है, एमबी होता है या फिर टीबी होता है। तो जी हाँ, स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट जो है वो आपका टीबी यानी टेराबाइट होता है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि पद बिट डैश का लघु रूप है। किसका लघु रूप है? ऑप्शन में दिया हुआ है मेगाबाइट का, बाइनरी लैंग्वेज का, banary number का या फिर बाइनरी डिजिट का। किसका है? गेस कीजिए इसका करेक्ट आंसर। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका बाइनरी डिजिट का लघु रूप है। कौन? बीट ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि डैश लगभग एक बिलियन बाइट्स होते हैं। किसमें एक बिलियन बाइट्स होते हैं? ऑप्शन में दिया हुआ है कि किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट या फिर बीट में। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि गीगाबाइट लगभग एक मिलियन बाइट्स होते हैं। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से कौन सा सत्य है? ऑप्शन में दिया हुआ है banary number में बाइट का एक सिंगल डिजिट होता है या फिर बीट डिजिट नंबर्स के एक समूह को रिप्रेजेंट करता है या फिर आठ डिजिट के banary number को बाइट कहते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए हम लोग क्या कहते हैं ना, आठ डिजिट के banary number को बाइट कहा जाता है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बाइनरी चॉइस में कितने विकल्प होते हैं? ऑप्शन में दिया हुआ है कि एक विकल्प होते हैं, दो विकल्प होते हैं, स्पीड पर निर्भर करता है या फिर कोई नहीं। तो देखिए बाइनरी चॉइस में ना बेसिकली दो विकल्प जो है वो होते हैं। वही नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास कि एक बाइनरी में कितने मूल्य निरूपित किए जा सकते हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन में दिया हुआ आठ, सोलह, चौंसठ या फिर दो सौ छप्पन। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाए कि एक बाइट में हम लोग बेसिकली आठ मूल्य निरूपित कर सकते हैं। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि एक मेगाबाइट लगभग डैश के समान होता है। कितने के समान होता है? एक हज़ार बिट्स के समान, दस हज़ार बाइट के समान, एक मिलियन बाइट्स के समान या फिर एक मिलियन बिट्स के समान। किसके समान होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाए कि ये आपका एक मिलियन बीट के समान होता है ना, बाइट्स नहीं बिट्स के समान होता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer memory की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? ऑप्शन में दिया हुआ है बाइट कहलाती है, बीट कहलाती है, गीगाबाइट कहलाता है या फिर उपर्युक्त तीनों कहलाता है। तो जी हाँ, computer मेमोरी का सबसे छोटा रूप जो है वो आपका बीट कहलाता है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि कितने बाइट मिलकर एक किलोबाइट बनाता है। ऑप्शन में दिया हुआ है 612, 1024, 2048, 4096, कितना? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका 1024 बाइट मिल करके एक किलो बाइट जो है वो बनाते हैं। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि इनमें से कौन सा यूनिट स्टोरेज मापने के उपयोग में लाया जाता है। ऑप्शन में दिया हुआ है L B, M G, G H या फिर टी बी। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? टी बी ना, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? टी बी टेराबाइट। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि banary number के अंतर्गत जिस संख्या विधि पर काम किया जाता है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन में दिया हुआ है दशमलव कहते हैं, बाइनरी बोलते हैं, बीट बोलते हैं या फिर बाइट बोलते हैं, क्या बोलते हैं? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि उसे हम लोग बेसिकली बाइनरी कहते हैं ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि banary number प्रणाली में निम्नांकित में से कितने अंक होते हैं। ऑप्शन में दिया हुआ है एक अंक होते हैं, दो अंक होते हैं, तीन अंक या फिर चार अंक होते हैं। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसमें बेसिकली दो अंक होते हैं, जिसमें पहला अंक जीरो होता है, दूसरा अंक वन होता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बाइनरी प्रणाली के दो अंक कौन कौन से होते हैं। देखिए जस्ट मैं आपको बताई हूँ वही क्वेश्चन यहाँ पे आपका रिपीट भी हो गया। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि जीरो और वन या फिर वन या जीरो होते हैं ना, वन और जीरो होते हैं, ठीक है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि अक्षरों तथा चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की विधि को क्या कहते हैं। ऑप्शन में दिया हुआ है इसे number system बोलते हैं, कोडिंग सिस्टम बोलते हैं, अल्फा सिस्टम बोलते हैं या फिर बाइट सिस्टम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसे हम लोग बेसिकली कोडिंग सिस्टम कहते हैं। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि आजकल सबसे ज़्यादा उपयोग में आने वाला कोडिंग सिस्टम कौन सा है। ऑप्शन में दिया हुआ है आस्की और स्टिक है या फिर सिर्फ आस्की है या फिर सिर्फ एबस्टिक है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जी हाँ, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आजकल सबसे ज़्यादा उपयोग में आने वाला कोडिंग जो है वो आपका आस्की एवं एबस्टिक है ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आठ लगातार बीटों की सीरीज को क्या कहा जाता है। ऑप्शन में दिया दिया हुआ है बीट कहा जाता है, बाइट कहा जाता है, किलो बाइट कहा जाता है या फिर नंबर कहा जाता है, क्या कहा जाता है? बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन से क्या बोलते हैं, बाइट बोलते हैं, जिसमें लगातार कितने लगातार कितने बीट होते हैं तो आठ बीट होते हैं। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि छप्पन किलोबाइट प्रति सेकंड के मोडेम का उपयोग कर तीन मेगाबाइट के फाइल के डाउनलोड होने में कितना समय लगेगा। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है पंद्रह मिनट लगेगा, तीस मिनट, साठ मिनट या फिर नब्बे मिनट, कितना मिनट लगेगा? तो, तो देखिए इसमें इसका आंसर हो जाएगा इसमें से कोई नहीं। बेसिकली एक अप्रोक्सीमेट टाइमिंग कितना होता है कि इसमें ना आपका अमूमन सात मिनट का समय लगता है, इसलिए इसका आंसर इसमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। आप इसके साथ साथ आपके पास ऑप्शन में यहाँ पे दिया रहेगा कोई नहीं, तो उसमें आपको कोई नहीं पे टिक करना होगा क्योंकि अमूमन इसको डाउनलोड होने में आपका सात मिनट लगते हैं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि डैश संख्या के द्विआधारित कोड में विद्युत स्पंदन का ना होना दर्शाता है, क्या दर्शाता है?
ऑप्शन में दिया हुआ जीरो से दर्शाता है, एक दर्शाता है, दो दर्शाता है या फिर तीन दर्शाता है, क्या दर्शाता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाए कि ये आपका जीरो दर्शाता है ना, ना होना जीरो दर्शाता है और होना एक दर्शाता है, ठीक है। चलिए, क्योंकि यहाँ पे दो आधारित यानी कि इसमें बेसिकली दो कोड यूज होंगे, या तो वो जीरो होगा या तो फिर वन होगा। ना होना, ना होना दर्शाएगा तो जीरो होगा, अगर होना दर्शाएगा तो वन होगा, इसे याद रखिएगा ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, one double zero one zero double one zero या zero double one double zero one zero one जो आठ बिट्स का समूह है क्या कहलाएगा? ऑप्शन में दिया हुआ है निबल कहलाएगा, बाइट कहलाएगा, बीट या फिर रोबोट कहलाएगा। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसे हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं, बाइट बोलते हैं ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, computer में किसी शब्द की लंबाई डैश में मापी जाती है। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया ना, ये डैश आपका पहले होगा, में मापी जाती होगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कि बाइट में, मिलीमीटर में, मीटर में या फिर बीट्स में। तो देखिए पहले से टिक किया, इसमें किसमें मापी जाएगी, बीट्स में मापी जाएगी ना। तो computer में किसी शब्द की लंबाई बीट्स में मापी जाती है। चलिए वहीं आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्विआधारी कोड के अनुसार विद्युतीय स्पंदन का होना संख्या को दर्शाती है, क्या कौन सी संख्या को दर्शाती है? देखिए मैं आपको जस्ट बताई थी ना, ना होना क्या दर्शाता है, होना क्या दर्शाता है। ऑप्शन में दिया हुआ है जीरो, वन, टू या फिर फोर, क्या दर्शाता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका वन को दर्शाता है ना, होना वन को दर्शाता है, ना होना जीरो को दर्शाता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि वन डबल जीरो वन जो चार बिट्स की श्रेणी है कहलाती है, क्या कहलाती है? ऑप्शन में दिया हुआ है बाइट कहलाएगा, इनपुट कहलाएगा, निबल कहलाएगा या फिर बीट कहलाएगा। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका निबल कहलाएगा। क्या कहलाएगा? इसे हम लोग बेसिकली निबल बोलते हैं ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापी जाती है? ऑप्शन में दिया हुआ है बाइट में, बीट में, मीटर में या फिर मिमी में। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, किसे बेसिकली हम लोग किसे मापते हैं, तो बीट में मापते हैं ना। अभी जस्ट हम लोग देखे थे इससे पहले। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer डाटा की सबसे छोटी इकाई है, कौन सी इकाई है? बाइट है, बीट है, रिकॉर्ड है या फिर फाइल है, क्या है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका बीट है ना, सबसे छोटी इकाई computer का कौन सा है, वो बीट है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि लॉजिक गेट क्या है? ऑप्शन में दिया हुआ है एक सॉफ्टवेयर है, एक विशेष सीडी है, एक प्रकार का सर्किट है या फिर एक computer गेम है, क्या है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि एक लॉजिक गेट जो है ना वो आपका एक प्रकार का क्या होता है, सर्किट होता है ना। बहुत सारे गेट को पढ़ना होता है, एंड गेट होता है, नैंड गेट होता है, नोट गेट होता है, बहुत सारा गेट होता है। बेसिक साइंस में अगर आप पढ़िएगा ना तो आपको समझिए कि सारा मैथ का कैलकुलेशन आपको इसमें बहुत सारा स्टडी करना पड़ेगा, वो आपको मैं नहीं कराई हूँ, सॉरी। लेकिन इसमें हम लोग सिर्फ एमसीक्यू को ही पढ़ रहे, इसमें कोई भी मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं दे पाई हूँ। तो चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि मेगाबाइट में मापा जाता है।
क्या मापा जाता है? भूकंप की तीव्रता, जनसंख्या घनत्व, computer की स्मृति क्षमता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जी हाँ देखिए इसके थ्रू हम लोग क्या मापते हैं? तो computer की स्मृति क्षमता को मापते हैं ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि एक किलो बाइट किसके तुल्य होता है? ऑप्शन में दिया हुआ है एक हज़ार बाइट के तुल्य, एक लाख बाइट के तुल्य, दस सौ चौबीस बाइट के तुल्य या फिर दस हज़ार बाइट के तुल्य। किसके तुल्य होता है? तो जी हाँ इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि दस सौ चौबीस बाइट के तुल्य होता है ना एक किलो बाइट ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer संक्षिप्ताक्षर केबी का सामान्यतः क्या अर्थ होता है? ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है कि इसका अर्थ की ब्लॉक होता है, किट बिट होता है, केर्नल बूट होता है या फिर किलोबाइट होता है। क्या होता है? तो जी हाँ इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसमें आपका किलोबाइट होता है ना, ये इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी है हमारे पास कि निम्न में से कौन सा सत्य है। मतलब कुछ आपके पास ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो है वो सत्य है। पहला ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है बाइट banary number में एक अंकीय होता है या फिर आठ अंकीय banary number को बाइट कहते हैं या फिर बीट डिजिट नंबरों की ग्रुपिंग का प्रतिनिधित्व करता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका आठ अंकीय banary number को बाइट कहा जाता है, ये इसमें इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer पर इंफॉर्मेशन किस रूप में स्टोर किया जाता है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कि ये आपका एनालॉग के रूप में स्टोर किया जाता है, यानी कि एनालॉग डाटा के रूप में, या फिर वाट्स डाटा के रूप में, डिजिटल डाटा के रूप में, या फिर मोडेम डाटा के रूप में, किस रूप में स्टोर किया जाता है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका डिजिटल डाटा के रूप में स्टोर किया जाता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि सबसे बड़े से सबसे छोटे के क्रम में निम्न में से कौन सा लिस्टेड है। यहाँ पे कुछ लिस्ट दिया, आपको बताना है कि इसमें आपका बड़े से छोटा के क्रम में कौन सा लिस्टेड है। आपके पास स्टार्ट होता है आपका ऑप्शन नंबर ए से T B, M B, G B, K B, या फिर T B, G B, M B, K B, या फिर G B, T B, M B, K B, या फिर G B, M B, T B, K B. क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा कि पहले आपका होता है टी बी, फिर उसके बाद में आपका आता है जी बी, फिर एम बी और फिर के बी आता है। इस तरह से ये आपका सबसे बड़े से सबसे छोटे क्रम में अरेंज होता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से कौन सा banary number का उदाहरण है। ऑप्शन में दिया हुआ है सिक्स ए एच वन या फिर ए बी सी डी या फिर one double zero one zero one या फिर two three four five six. तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या है कि banary number जो है वो बेसिकली दो डिजिट में होता है, एक वन होता है एक जीरो होता है। दैट मीन्स इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है। ऑप्शन में दिया हुआ है sixty four, one twenty eight, five twelve या फिर टेन ट्वेंटी फोर कितना होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका होता है दस सौ चौबीस टेन ट्वेंटी फोर। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer में एक नीबल कितने बिट सूचित करता है, यानी कि आपके पास जो एक computer में नीबल होता है वो कितने बिट को सूचित करती है। ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है कि चार बिट को, आठ बिट को, बत्तीस बिट को या फिर चौंसठ बिट को। जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि टोटल आपका चार बिट को निबल करती है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बाइनरी सिस्टम एक number system है जिसका आधार डैश है, क्या है, दो है, चार है, आठ है या फिर सोलह है। तो जी हाँ, इसका आधार कितना होता है बाइनरी सिस्टम का, तो है आपका दो, जिसमें एक जीरो होता है और एक वन होता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि कितने मेगाबाइट में एक गीगाबाइट बनता है। ऑप्शन में दिया हुआ है कि दस सौ चौबीस, एक सौ अट्ठाईस, दो सौ छप्पन या फिर पाँच सौ बारह। तो जी हाँ, इसका भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका दस सौ चौबीस मेगाबाइट से एक गीगाबाइट जो है वो बनता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि A S C double I का पूर्ण रूप क्या होता है। इसको सोच समझ के आंसर दीजिएगा ना। ऑप्शन में दिया हुआ है American special computer for information interaction या फिर computer standard computer for information interchange या फिर American special code for information interchange या फिर American standard code for information interchange. तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका A S C double I का फुल फॉर्म होता है American standard code, American standard code for information interchange. चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि बाइट जीरो और डैश के बीच किसी भी संख्या को निरूपित कर सकता है। ऑप्शन में दिया हुआ है दो, दो सौ पचपन, दो सौ छप्पन या फिर दस सौ चौबीस। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगी, वो है आपका दो सौ छप्पन। जीरो बाइट जो है वो जीरो और दो सौ छप्पन के बीच किसी भी संख्या को निरूपित कर सकता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाला कोड कौन सा है जो प्रत्येक कैरेक्टर को विशिष्ट एट बिट कोड के रूप में निरूपित करता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना। ऑप्शन में दिया हुआ है A S C double I या फिर यूनिकोड या फिर E B C D I C या फिर A C S double I. तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो आपका है E B C D I C. वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer की सूचना डिजिटल होती है जिसका अर्थ यह है कि डैश से बनी होती है, मतलब किस चीज़ से बनी होती है। ऑप्शन में दिया हुआ है डिजिटों से बनी होती है, बाइटों से बनी होती है, एनालॉग यूनिट से बनी होती है या फिर इनपुट से बनी होती है। किस चीज़ से बनी होती है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका बेसिकली डिजिट से बनी होती है। दैट मीन्स computer की सूचना डिजिटल होती है, इसका अर्थ यह है कि यह डिजिटों से बनी होती है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बाइनरी सिस्टम डैश की शक्ति का प्रयोग करता है। किसकी शक्ति का प्रयोग करता है? दो, चार, आठ या फिर छः, दस का, किसका? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका दो का प्रयोग करता है ना। बाइनरी सिस्टम में क्या होता है, एक होता है, जीरो होता है और एक होता है, यानी कि इसमें कितनी शक्तियाँ होती हैं, दो होती है ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि A S C double I में डैश कैरेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं। कितने कैरेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं? दो सौ पचपन, दस सौ चौबीस, दो सौ छप्पन या फिर एक सौ अट्ठाईस, कितने? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसमें टोटल एक सौ अट्ठाईस कैरेक्टर जो है वो निर्मित किए जा सकते हैं, किसमें? ए सी डबल आई में। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि लगभग एक हज़ार मेगाबाइट एक डैश के बराबर होता है, किसके बराबर होता है? टेराबाइट के, किलोबाइट के, गीगाबाइट के या फिर पेटाबाइट के? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका लगभग एक हज़ार मेगाबाइट जो है वो आपका एक गीगाबाइट के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? एक गीगाबाइट के बराबर होता है ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से रैम का सबसे बड़ा माप कौन सा है? रैम का माप बात किया जा रहा है ना, इससे ध्यान से समझ के इसका आंसर दीजिएगा। आपका टेराबाइट होता है, किलोबाइट होता है, गीगाबाइट होता है या फिर बाइट होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसका भी करेक्ट आंसर आपका गीगाबाइट होता है ना, यानी कि रैम का सबसे बड़ा माप जो है वो कौन है? गीगाबाइट है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है आपके पास कि banary number 101 की वैल्यू क्या है? ऑप्शन में दिया हुआ है तीन है, पाँच है, छः है या फिर 101 है, क्या है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि banary number 101 का वैल्यू जो है ये पाँच है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को ना मैं आपको क्या बोलते हैं उसको थ्योरी नहीं दे पाऊंगी ना, क्योंकि इसमें थ्योरी अगर मैं आपको बताऊंगी तो थ्योरी आपका बिल्कुल मैथ की तरह बनता है। इसमें आपका जितने भी banary number होते हैं ना सारा को आपको मैथ की तरह बनाना होता है, जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर आप एक बार समझ लीजिएगा ना तो आपको कोई भी क्वेश्चन बनाने में दिक्कत नहीं होगा। लेकिन फिलहाल यहाँ पे एमसीक्यू है ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्न में से स्टोरेज का सबसे छोटा माप कौन सा है? ऑप्शन में दिया हुआ है टेराबाइट है, किलोबाइट है, गीगाबाइट है या फिर सिर्फ बाइट है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या है कि स्टोरेज का सबसे छोटा मापक जो है वो आपका होता है बाइट। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि द्विचर संख्या, जैसे यहाँ पे ऑप्शन में दिया है द्विचर संख्या में one zero one double zero double one double zero to the base उसका टू दिया हुआ है, का अष्टभुज समतुल्य क्या होगा? देखिए ये भी आपका मैथ का कैलकुलेशन है, बिल्कुल भी आपको ये क्वेश्चन अगर आप पहले से नहीं पढ़े होंगे ना तो आपको इसका आंसर देने में बहुत कॉम्प्लिकेशन होगा। अभी आपका ना SSC के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 514 का बेस पावर कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा ना, ये इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि मेमोरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? ऑप्शन में दिया हुआ है बाइट है, किलो बाइट है, टेरा बाइट है, फिर मेगा बाइट है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो है आपका टेरा बाइट। क्या है? टेरा बाइट है ना, कि मेमोरी मापने की सबसे बड़ी इकाई जो है वो आपका होता है टेराबाइट। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि एक टीबी लगभग निम्नलिखित में से कितना डाटा या स्थान धारित करता है? ऑप्शन में दिया हुआ है एक हज़ार के बी, दस सौ चौबीस जी बी, दस सौ चौबीस एम बी या फिर एक हज़ार जी बी। कितना धारित करता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या है कि आपका दस सौ चौबीस जी बी जो है वो स्थान धारित करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ रही है आपका इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है जो है आपका कि डाटा या स्थान घेरने के अनुसार सबसे बड़े से छोटे श्रेणी में निम्नलिखित में से कौन संयोजित है? ऑप्शन में दिया हुआ है आपका T B, G B, M B या फिर के बी। इसके अलावा दिया हुआ है K B, M B, T B, G B या फिर T B, G B, K B, M B या फिर G B, T B, M B, K B. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि यह है आपका पहले होता है आपका टीबी होता है, फिर जीबी होता है, फिर एमबी होता है, फिर केबी होता है। दैट मीन्स करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। तो चलिए इस तरह से हम लोग डाटा प्रतिनिधित्व और संख्या प्रणाली से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं। सारा क्वेश्चन आपका lucent book से कवर किया गया है, हूबहू वही क्वेश्चन आपको मैच करेंगे, लेकिन इसमें आप मैं बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं दे पाई हूँ क्योंकि इसका बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बोर्ड पे समझना होगा। सिर्फ इसमें बेसिक बहुत सारा जो होता है ना वो मैथ कैलकुलेशन होता है जो मैं आपको नहीं दे पाई हूँ, इसके लिए सॉरी। लेकिन आप सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते रहिए। सारा क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारा क्वेश्चन ऐसा है जिसमें अगर आपको न्यूमेरिकल्स नहीं पता तभी आप क्वेश्चन को बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, like and subscribe Bright IQ.